Technician का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। जितने भी बच्चे Technician की वैकेंसी का इंतजार कर रहे थे वो लोग फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन पूरी नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद ना इन्होंने एक जगह पे झोल कर दिया। मेरे भाई झोल जो किया हुआ है वो Syllabus में किया हुआ है। आपको पता है कि जो Technician का Syllabus है उसमें इन्होंने इंग्लिश वाली नोटिफिकेशन में तो साइंस दिया हुआ है, जनरल साइंस दिया हुआ है, लेकिन जो हमारा हिंदी वाली नोटिफिकेशन है वहां पर बेसिक साइंस दे रखा है। अब कौन सी नोटिफिकेशन को सही मानना है ये मैं बात आपको बताऊंगा। साथ साथ पूरी नोटिफिकेशन का जो सार है वो मैं आपको चंद शब्दों में बताने वाला हूं, जिससे कि आप पूरी पूरी नोटिफिकेशन को एकदम जल्दी से, अच्छे तरीके से, सरल तरीके से समझ सकते हैं। तो चलो फिर वीडियो को शुरुआत करते हैं। वो गड़बड़ी क्या है उसका मैं प्रूफ भी दिखाऊंगा। बच्चों आप लोग यहां देख पा रहे होंगे सेंट्रलाइज एम्प्लॉयमेंट नोटिस और आगे लिखा है सी एन नंबर जीरो दो दो हजार चौबीस। फिर आगे देखिए इन्होंने एप्लीकेशन की स्टार्टिंग डेट जो है वो नौ तीन यानी नौ मार्च से आपका फॉर्म जो है भरना स्टार्ट है और अंतिम डेट जो है वो आठ अप्रैल है। एक तो ये पता चला। दूसरा Technician ग्रेड वन, आपको पता है कि ग्रेड वन में एक तो डिप्लोमा वाले आते हैं और ग्रेजुएशन वाले आते हैं। तो डिप्लोमा और ग्रेजुएशन वाले ग्रेड वन में आने वाले हैं। इनकी जो मैक्सिमम एज होगी जनरल के लिए वो अठारह से छत्तीस साल होगी। ओबीसी के लिए तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, एससी एसटी वालों के लिए पांच साल का मिलेगा। मेरे भाई इसकी जो वैकेंसी है वो एक हजार बानवे है। तो डिप्लोमा वाले, बीएससी वाले, बीटेक वाले एक हजार बानवे वाली वैकेंसी के लिए फाइट करेंगे। इसके अलावा आईटीआई वालों की बात करते हैं तो आईटीआई वाले यानी लेवल टू की वैकेंसी होगी। इसमें जो इनकी एज है वो अठारह से तैंतीस वर्ष है और ये लोग फाइट करने वाले हैं आठ हजार बावन वैकेंसी पर। टोटल इक्यानवे चवालीस वैकेंसी ये हमारी कह सकते हो ग्रेड वन और ग्रेड थ्री को मिला के आई हुई है। एक तो ये बात क्लियर हो गई बच्चों। इसके बाद हम लोग डायरेक्ट चलते हैं आपके कह सकते हो एज में। एज तो मैंने वैसे बता रखा है, दोबारा से सुन लीजिए बच्चों। जो एज है वो अठारह से छत्तीस साल जो है ग्रेड वन वालों के लिए यानी बीएससी बीटेक वालों के लिए, डिप्लोमा वालों के लिए और Technician वालों के लिए अठारह से तैंतीस है। ठीक है सर। बच्चों अब मैं डायरेक्ट आपको बात बताता हूं कि Technician ग्रेड वन के लिए एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है, क्या है Syllabus. तो यहां पर आप साफ साफ देख पा रहे होंगे टेंटेटिव सब्जेक्ट। अच्छा इन्होंने ये वर्ड भी लिखा है टेंटेटिव है, आगे लिखा हुआ है question and mark for CBT. सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि जो भी हमारा एग्जाम होने वाला है वो सिर्फ एक ही कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है, तो दो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट अब नहीं होंगे। ठीक है बच्चों, अगर यहां पर बीएससी वालों की बात करते हैं, ग्रेड वन की बात करते हैं, तो इसमें जनरल अवेयरनेस दस क्वेश्चन के आने वाले हैं। इसके अलावा रीजनिंग की बात करते हैं पंद्रह क्वेश्चन आएंगे। बेसिक कंप्यूटर एंड एप्लीकेशन, मेरे भाई यहां से अलग से कंप्यूटर आ रहा है और अलग से जो कंप्यूटर आ रहा है उसमें भी आप देख पा रहे होंगे कि अलग से कंप्यूटर आ रहा है, बीस नंबर का आ रहा है। मैथमेटिक्स ये भी बीस नंबर की आ रही है। बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग पैंतीस नंबर की आ रही है। तो यहां पर बेसिक साइंस इंजीनियरिंग ड्राइंग जो है वो हमारी पैंतीस नंबर की आने वाली है ग्रेड वन के लिए। ठीक है, टोटल जो सब्जेक्ट होंगे वो हमारे नब्बे मिनट में आपको पूरे करने होंगे, यानी नब्बे मिनट में आपको हंड्रेड क्वेश्चन करने होंगे। और आपको पता है कि रेलवे का कोई भी एग्जाम हो तो एक बटे तीन की माइनस मार्किंग है। तो ये बात तो क्लियर हो गई कि सब्जेक्ट के नाम पता चल गया कि भैया क्या क्या आने वाला है, बेसिक साइंस आने वाला है और वो भी पैंतीस नंबर का आने वाला है। अच्छा, बच्चों जब हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो यहां पर जो Technician ग्रेड 3 की बात करते हैं तो Technician ग्रेड 3 का यहां पर मैंने इंग्लिश वर्जन का स्क्रीनशॉट लिया। अब अगर आप इंग्लिश वर्जन की स्क्रीनशॉट में देखिए तो यहां पर जो है मैथमेटिक्स 25 क्वेश्चन आएगा, अरे इसके बाद रीजनिंग के 25 आएगा, जनरल साइंस के 40 आएंगे और बच्चों जनरल अवेयरनेस के 10 क्वेश्चन आएंगे। अब यहां पर जनरल साइंस लिखा हुआ है और जनरल साइंस के साथ साथ जनरल साइंस के बारे में भी कहा जा रहा है कि हाँ भाई जनरल साइंस है। अरे बच्चों अगर मैं यहां पर आप लोगों को दिखा भी दूं, बच्चों यहां देखिए ये मैंने इंग्लिश वाला खोल रखा है और यहां पर देखिए जनरल साइंस के बारे में लिखा हुआ है कि the syllabus under this self physics chemistry and life science of 10th standard लिखा है जनरल साइंस। ओके बच्चों अगर इसी का स्क्रीनशॉट जब मैंने ए, हिंदी वाले से लिया है ना, ये तो ये टॉपिक के नाम है जो मैंने अभी दिखाया, जब मैंने इसको हिंदी वाले से लिया, अब आप हिंदी वाले में देखिए Technician ग्रेड 3 के पदों के लिए सीबीटी प्रश्नों अंक संभावित विषयवार। सर यहां पर हमारा गणित के बारे में हो गया, रीजनिंग के बारे में हो गया, यहां पर सामान्य विज्ञान तो लिखा है 40, लेकिन इन्होंने सामान्य विज्ञान का Syllabus ना देकर ऊपर आप देखिए लिखा हुआ है बुनियादी विज्ञान और इंजीनियरिंग। और बुनियादी विज्ञान इंजीनियरिंग में देखिए पर्यावरण, स्वास्थ्य, mass weight and density, work power energy, मेरे भाई वही सेम टॉपिक जो आपके बेसिक साइंस में पूछे जाते हैं। ठीक है सर, ये गड़बड़ी हो गई। अब गड़बड़ी हो गई तो इसका सही रास्ता क्या है ना, मैं आपको हिंदी वाले में भी दिखा देता हूं। ये देखिए हिंदी वाले में लिखा है बुनियादी विज्ञान इंजीनियरिंग, यहीं से तो स्क्रीनशॉट लिया। तो सर इसका रास्ता क्या? तो बच्चा रेलवे तो ये बात क्लियर करनी पड़ेगी कि बेसिक साइंस आना है कि साइंस आना है। एक्चुअली में देखा जाए तो बीएससी वालों के लिए और पीसीएम वालों के लिए, डिप्लोमा वालों के लिए हमारे पास बेसिक साइंस इंजीनियरिंग ड्राइंग का सब्जेक्ट अगर नहीं भी होता तो भी काम चल जाता, लेकिन आईटीआई वाले जिनको ट्रेड पढ़ना होता है, जिनको बेसिक साइंस इंजीनियरिंग ड्राइंग पढ़ना होता है, उनके में तो आना चाहिए। ये उल्टा हो गया, उल्टा पुल्टा हो गया। क्या उल्टा पुल्टा हो गया? बीएससी वालों में बेसिक साइंस नहीं, साइंस आना चाहिए था, और आईटीआई वालों में बेसिक साइंस आना चाहिए था, तो वहां साइंस आ चुका है। ठीक है, तो कोई बात नहीं, अभी आरटीआई वगैरह फाइल की जाएगी, जैसे भी हम लोगों को क्लियर होता है वैसे ही मैं आप लोगों को बता दूंगा। फिलहाल ये समझ में आया कि जो Technician है उसमें भी आपका एक ही पेपर होगा, 90 मिनट में आपको कितने क्वेश्चन करने होंगे, 100 क्वेश्चन करने होंगे। आप Syllabus देख सकते हैं, आपका अंकशास्त्र हो गया, इसके अलावा रीजनिंग हो गया, सामान्य विज्ञान हो गया, थोड़ा सा यहां पर जो है हमारा जीके भी आने वाला है। ठीक है, तो बच्चों ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन थी जो हमें पूरे के पूरे नोटिफिकेशन में वो बात समझ में आई जो मुझे आपको बतानी थी। तैयारी कैसे हो, क्योंकि मेन बात यह है कि जब तक हम ये नहीं समझेंगे कि तैयारी कैसे होने वाली है, तो मेरे भाई इसका जो पेपर होना है वो सितंबर अक्टूबर के बीच होना उन्होंने पहले ही क्लियर कर दिया था।
देखा जाए तो आपके पास पांच से छह महीने के आसपास का समय है। तो ये जितने भी सब्जेक्ट लिखे, चाहे मैथ हो, रीजनिंग हो, सामान्य विज्ञान हो, है ना, इसके अलावा जीके हो, और बेसिक साइंस आ रहा है तो बेसिक साइंस भी, इन सभी के लिए माई पाठशाला एप्लीकेशन पे फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो चुका है। तो जितने भी बच्चे इस बैच को ज्वाइन करना चाह रहे हैं तो वो सब लोग माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड कर ले। मेरे भाई माई पाठशाला एप्लीकेशन पे जैसे ही आप अंदर जाओगे तो ये फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो चुका है और सिर्फ 600 में सारे के सारे सब्जेक्ट की बेहतरीन तैयारी, है ना मेरे भाई। 600 में सारे सब्जेक्ट की बेहतरीन तैयारी। किसी भी तरह का कोई डाउट होता है तो छियानवे छियानवे एक सौ दो चार सौ ग्यारह आप इस नंबर पे भी फोन कर सकते हैं। खास क्या है इस बैच में? खास ये है इस बैच में कि इस बैच में आप लोगों को हर एक सब्जेक्ट की एक तो चैप्टर वाइज इस तरह से पीडीएफ मिलती है, आप देख पा रहे होंगे यहां पर हमारा ये क्लास पीडीएफ है। क्लास पीडीएफ के साथ साथ आप लोगों को ये देखिए, है ना, क्लास पीडीएफ के साथ साथ इस तरह से डबल कॉलम की भी पीडीएफ मिलती है, है ना, डबल कॉलम की पीडीएफ वही सौ क्वेश्चन वाली पीडीएफ। तो जितने भी हमारे पास क्लास पीडीएफ होती है या फिर डबल कॉलम की पीडीएफ होती है, वो सारी की सारी पीडीएफ डाउनलोडेड फॉर्म में होती है, आप डाउनलोड करके भी पढ़ाई कर सकते हो। तो मेरे भाई आप सब लोग जितने भी बच्चे ये फॉर्म भरेंगे वो सारे के सारे बच्चे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताएं। साथ साथ साइंस और बेसिक साइंस के रिलेटेड जो भी आपकी कंफ्यूजन है वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। बहुत जल्दी हम कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी ये कंफ्यूजन क्लियर हो। फिलहाल समय आ चुका है, आपको अपनी पढ़ाई इस लेवल पे करनी होगी, चाहे वो एएलपी की तैयारी हो, चाहे Technician की हो, या फिर हमारे पास जो ग्रेड वन की वैकेंसी है उसकी तैयारी हो। वैकेंसी की संख्या जितनी हम लोगों ने एक्सपेक्ट की थी उतनी नहीं है, थोड़ी सी कम है, लेकिन हमें इसी वैकेंसी में ही एक बढ़िया कह सकते हो कि कंपटीशन करना होगा, एक बढ़िया तैयारी करनी होगी। अगली साल फिर से आएगी, बात सबको पता है, तो आप लोग एकदम जुट जाइए। आपको इस तरह से पढ़ाई करनी है क्योंकि इसी वैकेंसी में हर हाल में सिलेक्शन ले लो, अगला साल उसके अगला साल क्या हो कुछ नहीं पता। तो ये साल एक आपके लिए ग्रेट अपॉर्चुनिटी है, इसको आपको भुनाना होगा, अच्छे से तैयारी करके इसी बार सिलेक्शन पाना होगा। तो चलो फिर हम लोग मिलते हैं अपने नए वीडियो के साथ, नई अपडेट के साथ। Thank you very much.